Welcome back dear learners. आइए क्लास टेन के हिंदी के पोयम पर्वत प्रदेश में पावस, जो सुमित्रा नंदन पंत जी द्वारा रचित है, इसको हम लोग देखते हैं, इसका समरी पाठ करेंगे। प्रस्तुत कविता में कवि सुमित्रा नंदन पंत जी ने प्रकृति का बड़ा ही सजीव चित्रण किया है। सुमित्रा नंदन पंत जी ने प्रकृति यानी नेचर का बहुत ही सजीव चित्रण किया है, यानी कि नेचर को बहुत ही तरह से, बहुत ही खूबसूरत तरीक़ा से दिखाया है। कवि कहते हैं कि वर्षा ऋतु में, वर्षा ऋतु यानी कि रेनी सीज़न में, रेनी सीज़न में पर्वतों पर प्रतिपल परिवर्तित मनोहर रूप को मानवीकरण शैली में प्रस्तुत किया है। देखिए रेनी सीज़न में क्या होता है, पर्वत यानी माउंटेन में हर पल, प्रतिपल मतलब मिनट मिनट में मौसम परिवर्तित होता है, मौसम होता है चेंज, जो कि और इस चीज़ को कवि ने मानवीयकरण शैली में प्रस्तुत किया है। मानवीयकरण मतलब कि पर्सोनिफिकेशन किया है, ठीक है, पर्सोनिफिकेशन किया है। इस कविता को पढ़कर घर की चार दीवारी के अंदर बैठा हुआ व्यक्ति भी किसी पर्वत की चोटी को महसूस कर सकता है। तो ये जो कविता पढ़कर ऐसा लगेगा जैसे आप घर की चार दीवारी के अंदर बैठे हुए भी कोई व्यक्ति है तो वह माउंटेन की चोटी यानी माउंटेन के पीक को महसूस कर सकते हैं। ऐसा लगेगा जैसे हम वहाँ पर खुद पहुँच गए हों। जिसने कभी पर्वत, वन, पर्वत यानी माउंटेन, वन, फॉरेस्ट, झरने नहीं देखे हैं, वाटरफॉल नहीं देखे हैं, वह इस अद्भुत कविता के जरिए प्रकृति के मनमोहक रूप की कल्पना कर उसके सौंदर्य से मोहित हो प्रकृति प्रेमी अवश्य बन जाएंगे। तो क्या होगा कि इस कविता को पढ़ने के बाद में जो नेचर के जो लवर नहीं होंगे वो भी नेचर लवर बन जाएंगे, क्योंकि ये जो पोयम है, ये जो कविता है वो इतनी खूबसूरती से लिखी गई है कि जो इंसान प्रकृति से प्रेम नहीं भी करता होगा वो प्रकृति के प्रेम में डूब जाएगा। आइए देखते हैं पाठ का सार। कवि ने इस कविता में प्रकृति का ऐसा वर्णन किया है जैसे कि प्रकृति, जैसे कि ये प्रकृति लग रहा है मानो वह सजीव हो उठी है, मानो वो लाइव हो, लाइवली हो गई है, जैसे कि वो जिंदा है, पर्सोनिफिकेशन किया है ना, लाइवली हो गई है। कवि कहता है कि वर्षा ऋतु में प्रकृति का रूप हर पल बदल रहा है। जो प्रकृति का जो नेचर है, जो जो टाइप्स है, वो हर समय चेंज हो रहा है। जैसे कि कभी वर्षा होती है तो कभी धूप निकल आती है, कभी बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है, कभी बहुत ज़्यादा रेन हो रही है, तो कभी बहुत ज़्यादा सन है, सनलाइट है। पर्वतों पर उगे हजारों फूल ऐसे लग रहे हैं जैसे वे पर्वतों की आंखें हैं। तो इसी को कहते हैं पर्सोनिफिकेशन करना, मानवीकरण देना। मतलब असल में थोड़ी फूल आंखों की तरह होते हैं, लेकिन इसको मानवीकरण कर दिया गया है। जैसे माउंटेन के ऊपर में जो हजारों फूल उगे हुए हैं, हजारों फ्लावर उगे हुए हैं, वो लग रहा है जैसे वो पर्वतों की आंखें हैं। क्या लग रहा है? माउंटेन की वो आईज़ हैं, और वे इन आंखों के सहारे अपने आप को अपने चरणों में फैले दर्पण रूपी तालाब में देख रहा हो। तो ये जो पर्वत की जो आंखें हैं, जो हजारों फूल हैं वो क्या कर रहे हैं, वे अपने जो पर्वत के चरण हैं उसमें फैले दर्पण रूपी तालाब, दर्पण रूपी तालाब यानी तालाब को पर्सोनिफिकेशन किसके किया गया है, मिरर से, दर्पण से। तो ऐसा लग रहा है जैसे वो अपनी आँखों के सहारे तालाब में अपने आप का प्रतिबिंब देख रहे हैं, अपना रूप देख रहे हों। पर्वत से गिरते हुए झरने कल कल की मधुर आवाज़ कर रहे हैं। तो पर्वत से गिरने की, गिरते हुए झरने कैसी आवाज़ कर रहे हैं, कल कल की मधुर आवाज़ कर रहे हैं। कल कल की मधुर आवाज़ से ही हमें और क्या पता चलता है, ये क्रिया विशेषण है। आवाज़ कर रहे हैं वो क्रिया, कल कल की आवाज़ करना यानी कि क्रिया विशेषण। तो पर्वत से गिरते हुए झरने कैसी आवाज़ कर रहे हैं, कल कल की आवाज़ कर रहे हैं, जो रोम रोम में प्रसन्नता से भर रहे हैं, जो हमारे हर एक जो अंदर की जो फीलिंग्स है उसको क्या कर रहे हैं, खुशी से भर दे रहे हैं। हमारे अंदर क्या महसूस हो रहे हैं हमें, पर्वत झरने की आवाज़ सुन के तो ऐसे भी हैप्पीनेस ही फील होता है ना, तो हैप्पीनेस फील हो रही है। पर्वतों पर उगे हुए पेड़ शांत आकाश को ऐसे देख रहे हैं जैसे वह उन्हें छूना चाह रहे हों। तो जो माउंटेन पे उगे हुए पेड़, पेड़ यानी कि ट्रीज, वो आकाश को देख रहे हैं, आकाश यानी स्काई, वो स्काई को कैसे देख रहे हैं, जैसे कि वो उन्हें छूना चाहते हैं। तो पर्वत पर उगे फूल क्या हैं, आँखें हैं पर्वत की, और पर्वत पर उगे हुए पेड़ क्या हैं, वो आकाश को ऐसे देख रहे हैं, माउंट वो स्काई को ऐसे देख रहे हैं जैसे कि वो उन्हें टच करना चाहते हैं, वो इन्हें छूना चाहते हो। इससे तात्पर्य क्या है कि उनके मन में ऊंचा उठने की कामना है, ठीक है। तो बारिश के मौसम में, बारिश के बाद क्या होता है, जनरली मौसम पूरी तरह परिवर्तित हो गया, परिवर्तित यानी कि चेंज हो गया। बारिश के मौसम के बाद में, अब बारिश होने के बाद में भी तो मौसम जो होता है, एनवायरनमेंट होता है, वो चेंज हो जाता है। तो क्या हो रहा है यहाँ पर, घनी धुंध, घनी धुंध के कारण ऐसा लग रहा है मानो पेड़ कहीं उड़ गए हों। तो माउंटेन में क्या थे, पेड़ थे, पर्वत पे क्या थे, पेड़ थे। तो अब क्या हुआ, घनी धुंध हो गया। धुंध यानी कि फॉग के कारण से क्या हो रहा है कि ऐसा लग रहा है जैसे कि पेड़ कहीं उड़ गए हों। उड़ जाना मतलब वैनिश हो जाना, ऐसा लग रहा है जैसे वो गायब हो गए हों, दिखाई ही ना दे रहे हों, अर्थात गायब हो गए हों। चारों ओर धुआं होने के कारण ऐसा लग रहा है कि तालाब में आग लग गई हो। तो क्या लग रहा है, जो तालाब है ना, तालाब कहाँ पर है, पर्वत के चरणों में तालाब है, ठीक है ना। जैसे कि पर्वत देख रहे थे अपनी आँखों से, कहाँ पर, तालाब में। तालाब क्या, दर्पण रूपी तालाब। तो वहीं पर ही तालाब में ऐसे धुआं हो गया है जैसे कि उसमें क्या हो गए हो, जैसे ऐसा लग रहा है कि जैसे फायर लग गए हो, आग लग गए हो, ऐसा लग रहा है। सारा नज़ारा, सारा एनवायरनमेंट, सारा जो देख रहे हैं ना वहाँ का जो प्रकृति का जो रूप देख रहे हैं, सारा नज़ारा ऐसा लग रहा है जैसे मौसम में इंद्र अपना बादल रूपी विमान, तो किसका रूपी, बादल रूपी विमान, क्लाउड, इसको मानवीकरण क्या कर दिया है? बादल को किससे किया गया है? विमान, यानी कि प्लेन, फ़्लाइट से कर दिया गया है ना। तो क्या बोल रहे हैं कि जो इंद्र भगवान हैं वो बादल रूपी विमान, बादल में बैठकर इधर उधर जादू का खेल दिखाते हुए घूम रहे हैं, क्योंकि पल पल परिवर्तित हो रहा है ना प्रकृति वेश, कभी बारिश हो रही है, कभी धूप आ जा रही है, तो ऐसे कैसे हो रहा है? तो बोल रहे हैं कि इंद्र अपना जादू का खेल दिखा रहे हैं। तो ये था पर्वत प्रदेश में पावस, जो sumitranandanpant द्वारा रचित है। बहुत ही सुंदर कविता है, ये इसका सार है। तो I hope आपको ये पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए और अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। मैं नई चैप्टर को लेकर जल्द ही आपके पास वापस आऊँगी। Thank you so much for watching. Thank you and take care.